देखिए अगला प्रश्न है हमारे पास, प्रश्न संख्या 28। यदि cosec A बराबर 2 तो one upon tan A plus sine A upon one plus cos A का मान ज्ञात कीजिए। यानी cosec A की वैल्यू दे रखी है बेटा 2, है ना, बाकी की सारी वैल्यूज मतलब जो एक इक्वेशन दे रखी है one upon tan A plus sine A upon one plus cos A, इसके हमें वैल्यू का मतलब एक मान निकालना है कि इस सब में वैल्यूज रख के क्या आंसर आएगा। देखो सबसे पहले जो दे रखा है हमें वो लिख लेते हैं, सॉल्यूशन शुरू करते हैं बेटा। क्वेश्चन अच्छा है, देखो थोड़ा सा मतलब बड़ा होगा, 2 नंबर या 4 नंबर के अकॉर्डिंग। cosec A बराबर दे रखा है 2, जब कुछ नहीं होता है तो नीचे हम क्या मान लेते हैं, एक, एक होता है नीचे, क्योंकि एक से डिवाइड करो कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो अब यहाँ पे अगर एक राइट एंगल ट्रायंगल यानी कि हम एक समकोण त्रिभुज हम बना लें जिसमें एक 90 डिग्री का एंगल होगा, ठीक है, ए बी सी होगा। अब देखो अगर cosec, cosec की बात करें तो cosec क्या होता है बताओ भाई, साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो कर्ण बटे लंब क्या होगा हमारा cosec. तो कर्ण मतलब ऊपर हो गया कर्ण यानी 2 और लंब हो गया 1। किसकी वैल्यू निकालनी है, बीसी की वैल्यू निकालनी है। अब बीसी इन वैल्यू निकालो जरा पाइथागोरस थ्योरम से। अब पाइथागोरस थ्योरम से अगर बीसी की वैल्यू निकालोगे तो बीसी का स्क्वायर बराबर होगा एसी का स्क्वायर माइनस ए बी का स्क्वायर, है ना। तो एसी का स्क्वायर हो गया 4 माइनस ए बी का स्क्वायर हो गया 1, इसका मतलब आंसर आ गया 3। इसका मतलब बीसी बराबर आ गया कितना, अंडर रूट तीन। अंडर रूट तीन आ गई बीसी की वैल्यू। क्लियर है बेटा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, कोई डाउट नहीं। अब देखो आपको जो दे रखा है sine A tan A cos A, उन सबका मान निकाल लो इस ट्रायंगल से, ठीक है। इन ट्रायंगल से हम क्या निकाल लें, सबकी वैल्यू निकाल लेते हैं। अब देखो किसका मान निकालना है हमने, one upon tan A, tan A लिख लेते हैं, प्लस इसी का मान निकालना है हमको, sine A upon one plus cos A. तो वन अपॉन टेन, टेन क्या है देखो, टेन क्या होता है बताओ, लंब बटे आधार। लंब क्या है यहाँ पे ए यानी 1 अपॉन आधार क्या है one upon under root three, तो ये हो गया क्या one upon under root three plus sine A. Sine A क्या है, साइन ए की वैल्यू निकालोगे तो क्या होगा बताओ, ए बी सी, सी ऊपर भी लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो साइन ए, साइन ए क्या होगा यहाँ पे देखो, अगर आप ये वैल्यू अगर हमने ऐसे ली है तो इसको हम कर लेते हैं इंटरचेंज, इसका वो लिख देते हैं ए, इसको लिख देते हैं सी, कोई फर्क नहीं पड़ता, ए बी सी है ना, ऐसे लिख लो। अब देखो साइन ए, साइन ए क्या होता है बताओ, साइन, साइन मतलब लंब बटे क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब कितना है 1 बटे कर्ण कितना है 2, वन अपॉन टू है ना।
Upon one plus cos, cos क्या होता है? आधार बटे कर्ण, यानी कि अंडर रूट थ्री बाई टू, ठीक है। ये सब आया। अब देखो अब इसको सॉल्व कैसे करोगे, ये तो चला जाएगा ऊपर, तो ये तो आ गया अंडर रूट थ्री ऊपर प्लस, ठीक है। अब देखो ये हो जाएगा आपका क्या, यहाँ पे एलसीएम लोगे टू, तो टू चला जाएगा आपका ऊपर बेटा, ये आ जाएगा नीचे, टू से टू कट जाएगा, ठीक है। तो टू प्लस ये हो जाएगा आपका, पहले तो एज इट इज लिख लो, देखो one by two upon two plus under root three upon two, ये कुछ बन रहा है ऐसा, है ना। ये तो देखो ऊपर चला गया, बाकी हमारा कुछ नहीं बचा नीचे, ये इस तरीके का बच रहा है हमारे पास, ठीक है। देखो तो कैसे करेंगे अब इसको, under root three plus one upon two, देखो ये टू से टू कट जाएगा, है ना, ये टू से टू कट जाएगा तो क्या होगा, under root three plus one upon two plus under root three, है ना, ये आया। अब देखो यहाँ पे नीचे वन मान लो और इसका एलसीएम ले लो, इसका जब एलसीएम लोगे आप तो क्या होगा, देखो अंडर रूट थ्री का मल्टीप्लाई हो जाएगा अंदर, तो पहले तो अंडर रूट थ्री लिख लो, two plus under root three plus one upon, upon में क्या बचा नीचे, two plus under root three, है ना बेटा। देखो अब अंडर रूट थ्री का अंदर गुणा कर दो तो two under root three plus under root three under root three कितना हो जाएगा, three plus one upon two plus under root three, ठीक है। अब two under root three plus ये कितना हो जाएगा, four upon two plus under root three, ठीक है। अब टू ऊपर से अगर कॉमन ले लें तो क्या बचेगा, अंडर रूट थ्री, देखो फोर को इधर लिख लेते हैं, two plus under root three बचेगा ऊपर, और नीचे भी क्या बच रहा है, two plus under root three. अब two plus under root three से two plus under root three आप कैंसिल कर दो तो क्या बचा, टू बचा। तो यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। वैल्यू कितनी आ गई, दो। देखा, मतलब ये थोड़ा सा देखो कॉम्प्लेक्स था यहाँ पे, मतलब अगर मैं कहूँ यहाँ पे कि इसको सॉल्व करना, ये वाला जो था इसको थोड़ा सा दिमाग लगा के ध्यान से सॉल्व करना, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बाद में, बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस यही थोड़ा सा वो था कि अपॉन्स में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ गई, प्लस बटे में प्लस प्लस दे रखा है, लेकिन सिंप्लीफिकेशन आप करना सीख जाओ तो आप डेफिनेटली कोई भी गलती नहीं करोगे। देखो गलतियां होने का ना दो तीन ही कारण होते हैं, एक तो आपका ध्यान ना देना कि आपने वैल्यू क्या पुट करनी है, पहली चीज। दूसरी, आप टेबल की वैल्यूज याद कर लो, टेबल की वैल्यू याद हो गई, आप कहीं भी मिस्टेक करोगे नहीं, कोई भी दिक्कत होगी नहीं, है ना।